Excel का दोस्तों ये video पूरा आप तभी देखना जब आपको डेमो देखने के बाद लगे ना कि हाँ वास्तव में ये ट्रिक हमारे बहुत काम की है। तो डेमो आप देखिए, यहाँ पे ये मेरे पास सिंपल सा डाटा है, एम्प्लॉय के नेम है, एम्प्लॉय की आईडीज हैं और जैन फेब मार्च की यहाँ पे सेल्स का डाटा है। अब मुझे करना क्या है, किस एम्प्लॉय ने किस मंथ में हाईएस्ट सेल की ये हमें बताना है। मतलब बात करें एम्प्लॉय वन की तो यहाँ पे जैन फेब मार्च की सेल्स का डाटा है एम्प्लॉय वन का। तो यहाँ एम्प्लॉय वन ने मार्च में सबसे ज्यादा सेल की, तो ये सेल हाईलाइट होना चाहिए ऑटोमेटिक। एम्प्लॉय टू की हम बात करें तो ये एम्प्लॉय टू का डाटा है, तो इसने फेब के अंदर हाईएस्ट सेल की, तो ये ऑटोमेटिक हाईलाइट होना चाहिए। डाटा कितना भी हो सारा काम सिंगल क्लिक से हमें करना है, ऑटोमेटिक करना है दोस्तों। तो यहाँ अगली शीट पे आएंगे, मैंने कर रखा, आप देखिए यहाँ पे हाईएस्ट सेल ऑटोमेटिक हाईलाइट है। इन तीनों कॉलम्स को कंपेयर किया और जिस कॉलम में हाईएस्ट वैल्यू है उसको हाईलाइट करा दिया। अगर मैं यहाँ से, अ, जो है ये चेंज करता हूँ वैल्यू, मैंने यहाँ पे डाल दिया ट्रिपल टू, जैसे ही एंटर प्रेस करूंगा तो यहाँ पे देखिए ये सेल हाईलाइट यहाँ पे जो था वो हट गया, ये हाईएस्ट वैल्यू हाईलाइट हो गई इन सेल्स में से, इन तीन कॉलम्स में से। ठीक है, तो डाटा किसी भी तरह का हो सकता है, वीक डेज में हो सकता है या स्टूडेंट्स के मार्क्स हो सकते हैं। अगर हमें जरूरत है कि मल्टीपल कॉलम्स हैं उनको कंपेयर करना है और हाईएस्ट या लोएस्ट वैल्यू हाईलाइट करनी है, तो ये ट्रिक बहुत गजब की दोस्तों और ये बहुत काम की ट्रिक है, आपको मिस नहीं करनी है। और दोस्तों मुझे उम्मीद है मेरी इस मेहनत के लिए आप एक लाइक तो करोगे, तो video लाइक कर दीजिए। और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, video के नीचे जाइए, रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, क्लिक कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं और चलते चलते video को लाइक करके जरूर आएं। तो मैं हूं दीपक, आपका दोस्त। Let's begin this interesting topic. तो यहाँ दोस्तों अभी मेरे पास बस तीन ही कॉलम हैं, मुझे इन तीनों कॉलम्स को कंपेयर करके हाईएस्ट वैल्यू वाले सेल को हाईलाइट कराना है। तो कॉलम कितने भी हो सकते हैं, ये हम करेंगे कैसे ये आपको समझना है। तो जैन के अंदर इस पहले सेल पे हम करेंगे क्लिक और यहाँ पे हम एडवांस कंडीशनल फॉर्मेटिंग का यूज करेंगे। देखिए कैसे, तो इस सेल पे हमने कर लिया क्लिक, कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे जाएंगे और न्यू रूल पे हम जाएंगे। ठीक है, न्यू रूल पे जाने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे use a formula to determine which cell to format, और यहाँ पे हमें एक फॉर्मूला सेट करना होगा। फॉर्मूला क्या होगा देखिए, इक्वल का साइन हम लगाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे and, A and and bracket open, and का फॉर्मूला लगाएंगे, ब्रैकेट ओपन कर दी। उसके बाद हम यहाँ पे करेंगे आ, जैन वाले सेल पे क्लिक। अगर कंडीशन क्या होगी, यहाँ पे कंडीशन होगी कि अगर जैन के अंदर जो सेल है वो फैब की सेल से ज्यादा है एंड जैन की सेल मार्च की सेल से भी ज्यादा है तो ये सेल हाईलाइट होना चाहिए, ठीक है। तो यहां मैंने इस सेल पे क्लिक कर दिया जो कि डी फाइव है, ठीक है। यहां पे जो रो नंबर है फाइव है, इससे पहले का जो डॉलर यहां पे दिख रहा है ना, ये डॉलर हटा देंगे, ठीक है, ये हटा दिया, बस फाइव से पहले का डॉलर हटाना है। तो हम यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे कि अगर इस डी फाइव सेल के अंदर वैल्यू ग्रेटर देन है, ग्रेटर देन है किससे, ई फाइव से, इस फेब वाले सेल से, तो यहाँ पे फाइव से पहले का डॉलर हम हटा देंगे। ये हो गई पहली कंडीशन कि अगर जैन की सेल फेब की सेल से ज़्यादा है। कॉमा लगाएंगे, अगली कंडीशन यहाँ पे देंगे कि फिर से जैन वाले सेल पे क्लिक करेंगे कि अगर ये सेल मार्च की सेल से ज़्यादा है, तो मैंने सेल पे क्लिक कर दिया और यहाँ पे फाइव से पहले का डॉलर हम हटा देंगे, ठीक है। और यहाँ पे बाद में ग्रेटर देन का साइन लगाएंगे और यहाँ पे मार्च वाली सेल पे क्लिक कर देंगे और फाइव से पहले का डॉलर हम हटा देंगे और एंड की ब्रैकेट हम कर देंगे क्लोज, ठीक है। ये लग गया फॉर्मूला पहले सेल के लिए। ये फॉर्मूला लगाने के बाद आप फॉर्मेट पे जाओगे और कौन सा कलर यहाँ पे आप फिल करना चाहते हो तो फिल पे जाके वो कलर आप सेट कर लीजिए। ये कलर मैंने ले लिया, बाकी फॉन्ट कलर भी आप सेट कर सकते हो यहाँ से जो भी लेना है। तो फॉन्ट कलर मैं चेंज नहीं कर रहा हूँ, फिल कलर मैंने ये चेंज कर दिया है। ओके कर दीजिए और ओके कर दीजिए। तो अभी आपको देखने को कुछ भी नहीं मिला क्योंकि इस सेल में जो वैल्यू है वो इन दोनों सेल्स के मुकाबले में कम है। तो अगर मैं इसको ज़्यादा कर देता हूँ तो ये सेल हाईलाइट हो गया, है ना। अब हमें इस सेल पे क्लिक करना है, फेब की सेल पे। तो फिर से कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे जाना है और न्यू रूल पे जाना है, फिर से यूज ए फॉर्मूला और यहाँ पे फिर से एक और फॉर्मूला लगेगा, एक इक्वल का साइन लगाएंगे, एंड का साइन लगाएंगे, एंड का फॉर्मूला लिखेंगे, ब्रैकेट ओपन, और इस बार हम फेब की सेल को कंपेयर करेंगे इससे, जैन की सेल से और मार्च की सेल से। तो मैंने इस सेल पे क्लिक किया और फाइव से पहले का जो डॉलर है ना इसको हटा देंगे और यहाँ पे ग्रेटर देन का साइन लगाएंगे अगर ये सेल फेब की ज़्यादा है जैन की सेल से, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे जो जैन की सेल के लिए हमने डी फाइव सेल को सिलेक्ट किया है तो फाइव से पहले का डॉलर हम हटा देंगे। ये हो गई पहली कंडीशन इसके लिए, ठीक है। अगर ये फेब की सेल इससे ज़्यादा है तो ये कंडीशन हो गई। एक और कंडीशन लगेगी कि अगर ये सेल मार्च की सेल से भी ज़्यादा है तो फिर से इस सेल पे मैं क्लिक करूंगा और ये फाइव से पहले का डॉलर हटा दूंगा, ग्रेटर देन का साइन लगाऊंगा इस तरह से और मार्च की सेल पे हम क्लिक करेंगे, फिर से ये फाइव से पहले का डॉलर हटा देंगे। तो ये हो गया आपका फॉर्मूला फेब के लिए। फॉर्मेट पे जाएंगे, फिर से वही कलर आप सेलेक्ट कर दीजिए, ओके कर दीजिए, ओके कर दीजिए, ठीक है। अब इसके इन दोनों पे ये फॉर्मूला लग गया है। अगर मैं इसके अंदर ज़्यादा वैल्यू करता हूँ तो ये वाला हाईलाइट हो जाएगा। अब हमें यही काम यहाँ पे कर देना है। मार्च वाली आ, सेल पे क्लिक किया, कंडीशनल फॉर्मेटिंग न्यू रूल पे हम जाएंगे और यूज ए फॉर्मूला और यहाँ पे हम लगा देंगे इक्वल करके एंड का फॉर्मूला पहले ब्रैकेट ओपन, और इस बार हम इस मार्च की सेल को कंपेयर करेंगे जैन और फेब से। तो इस पे मैंने क्लिक किया जो कि है एफ फाइव सेल, फाइव से पहले का डॉलर हम हटा देंगे और ये हटा दिया, ग्रेटर देन का साइन लगाएंगे, पहले जैन से कंपेयर कर लेते हैं, जैन पे क्लिक किया, 5 से पहले का डॉलर हटा देंगे, उसके बाद यहाँ पे लगाएंगे कॉमा। पहली कंडीशन तो ये हो गई कि अगर ये सेल इससे ज़्यादा है, ठीक है। दूसरी कंडीशन हो गई कि अगर ये सेल इससे ज़्यादा है तो मैं फिर से इस पर क्लिक करूंगा और ये डॉलर हम हटाते रहेंगे, ठीक है। ग्रेटर देन का साइन लगाएंगे और यहाँ फैब की सेल पे हम क्लिक कर देंगे, डॉलर हटा दीजिए, ठीक है, इस तरह से। तो ये हो गया फॉर्मूला पूरा कंप्लीट। आप यहाँ पे ग्रेटर देन की जगह लेस देन भी कर सकते हो, ठीक है, अगर आपको तीनों सेल्स को कंपेयर करके लोएस्ट वैल्यू हाईलाइट करनी है तो। तो फॉर्मेट पे हम जाके फिर से कलर सेट कर देते हैं, मैंने वही कलर सेट कर दिया, ओके कर दिया और ओके कर दिया, काम हो गया। अभी ये जो काम हुआ है ना वो केवल इस रिकॉर्ड के लिए हुआ है। आप देखिए मैंने यहाँ पे वैल्यू डाल दी 1000, ठीक है, तो कौन सा सेल हाईलाइट हुआ, जैन वाला। मैंने यहाँ पे वैल्यू डाल दी 1001, कौन सा सेल हाईलाइट हुआ, फेब वाला। मैंने यहाँ पे वैल्यू डाल दी 1002, इस तरह से, तो कौन सा सेल हाईलाइट हुआ, मार्च वाला। तो यहाँ पे प्रॉपर काम कर रहा है, कितने भी कॉलम हो इसी तरह से हम फॉर्मूला लगाएंगे। अब आपको करना क्या है, बाकी सेल्स में ये अप्लाई करने के लिए आप इस इन तीनों सेल्स को सिलेक्ट करोगे और यहाँ कोनों पे से पकड़ के ड्रैग कर लेना नीचे, और अभी आप कहोगे ये तो सेम आ गया, तो आपने यहाँ पे क्लिक करना है और फिल फॉर्मेटिंग ओनली इस पर क्लिक करना है, तो इस तरह से ये फॉर्मेट नीचे लग जाएगा। अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते तो पहले इस रो को सिलेक्ट करके फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक कर देना और फिर बाकी सारे सेल्स को एक बार में ही सिलेक्ट कर देना, तो ये फॉर्मेटिंग नीचे भी लग जाएगी, बट लगेगी तब जब डॉलर आप हटाओगे जो मैंने हटाया था। तो इस तरह से दोस्तों ये ट्रिक है जो कि बहुत काम आ सकती है एक बिजनेस के लिए, जो हम सीट्स बनाते हैं ना कंपेयर करने के लिए कॉलम्स को, तो वहां पे ये ट्रिक बहुत बेनिफिशियल है, बहुत काम आएगी। ऐसी और ट्रिक्स के लिए आप हमारे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट विजिट कर सकते हो। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करते जाइए ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल जाए। तो चलिए दोस्तों मिलता हूं अगले वीडियो में। Thank you दोस्तों, have A Nice Day, जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।